अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to FH2 classes. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग SET 10 का जो हमारा REASONING का पार्ट चल रहा है उसका आज पार्ट टू हम लोग करेंगे, यानी आगे के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। SET 10 के REASONING के कुछ क्वेश्चन ऑलरेडी हमारे हो चुके हैं और कुछ क्वेश्चंस को इंशाल्लाह आज हम लोग कवर करेंगे। और अगर इस सीरीज़ के अंदर या SET 10 के अंदर REASONING के जो भी क्वेश्चन अगर रह गए हैं, फर्स्ट वीडियो में अगर आपको ऐसे लगता है कि सीक्वेंस वाइज कुछ कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं तो आप बेफिक्र रहिए, मैं चेक करके उन क्वेश्चंस को लास्ट वाले पार्ट में इंशाल्लाह ज़रूर कवर करवाऊंगी। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम देखते हैं। ओके, तो देखिए क्वेश्चन क्या है, in the given arrangement which is the fifth letter digit symbol to the left of eleventh letter digit symbol from the left end. यानी क्या पूछा है, दिए गए तरतीब में उल्टे हाथ से ग्यारहवें हुरूफ के उल्टे हाथ से पांचवा हुरूफ कौन सा है। अब उल्टे हाथ यानी क्या, देखिए ये है हमारा राइट और ये हमारा लेफ्ट, यानी हम जिस पोजीशन में बैठे हैं उसी को हमारा राइट कंसिडर करना है और लेफ्ट पोजीशन कंसिडर करना है। यानी जो आपका राइट हैंड है वही यहाँ पर भी राइट साइड हो जाएगा और जो आपका लेफ्ट है वही वो ही यहाँ पर भी लेफ्ट कंसिडर हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पर क्या करना है फिर आपको, देखिए क्या पूछा है कि दिए गए तरतीब से उल्टे हाथ से, उल्टे हाथ से यानी इस साइड से, सॉरी इस साइड, इस साइड से, ओके यहाँ से, क्योंकि सीधा हाथ आपका इधर है ना, ये आपका राइट है, ये आपका लेफ्ट है हैंड है। ओके, तो उल्टे हाथ से यानी आपके आपके ही उल्टे हाथ से इधर साइड से आपको ग्यारहवें हुरूफ के ग्यारहवें हुरूफ पर जाना है पहले तो हमको, तो हम पहले ग्यारहवें हुरूफ पर पहुंच जाएंगे। कहाँ पर है ग्यारहवां हुरूफ हम देख लेते हैं। ओके, तो देखिए इसको थोड़ा जूम कर लेती हूँ मैं ताकि जल्दी से हमको समझ में आ जाए। ओके, अब देखिए यहाँ से हमको ग्यारहवां देखना है, तो देखिए ये one two three four five six seven eight nine ten और ये इलेवन, यानी ये सेवेंथ नंबर जो है ये हमारा ग्यारहवां हुरूफ है। अब ग्यारहवें हुरूफ के उल्टे हाथ से, तो ग्यारहवें हुरूफ का देखिए ये हो जाएगा इसका राइट हैंड, ये हो जाएगा इसका लेफ्ट हैंड। ओके, तो अब हमको इस साइड में जाना है, उल्टे हाथ से पांचवा हुरूफ कौन सा है, तो अब हमको यहाँ पर ग्यारहवें हुरूफ के उल्टे साइड में पांचवा हुरूफ देखना है। देखिए one two three four five T, यानी यहाँ पर क्या आंसर आना चाहिए इसका, टी जो है इसका सही जवाब होना चाहिए। तो हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या है। देखिए ऑप्शन क्या क्या है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए है सेवन, ऑप्शन नंबर बी है टी, ऑप्शन नंबर सी है डब्ल्यू और ऑप्शन नंबर डी है ए। तो सेवन जो है ये तो हमारा ग्यारहवां हुरूफ है और इसके उल्टी तरफ यानी इसके लेफ्ट साइड में पांचवें नंबर पर कौन सा मौजूद है, टी मौजूद है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है टी यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ओके, देखिए अभी क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए Ram walks northward after a while he turn to his right and a little later he turn to his left. Then after walking a distance of 1 kilometer, he turned to his left again. In which direction is he moving now? यानी क्या है सवाल देखिए, उर्दू का अगर सवाल आप देखेंगे तो इसमें थोड़ी सी जो है ट्रांसलेशन में मिस्टेक है या तरतीब में कोई मिस्टेक है तो इसके लिए हमको इंग्लिश को ही रेफ़र करना है। तो मैं आपको इसका ट्रांसलेशन करके बता देती हूँ कि राम जो है शुमाल की तरफ चल रहा है, कुछ देर चलने के बाद वो अपने दाएँ जाने मुड़ जाता है, फिर little later he turn to his left, फिर थोड़ी देर के बाद वो अपने बाएँ जाने मुड़ जाता है। Then after walking a distance of one kilometre, फिर एक किलोमीटर चलने के बाद वो दोबारा अपने बाएँ जाने मुड़ जाता है। तो अब वो किस डायरेक्शन में चल रहा है, यानी वो नॉर्थ से उसने स्टार्ट किया और इस तरह से कुछ उसने मूवमेंट्स किए, तो इसके बाद अब फिलहाल वो कौन से सिमत में चल रहा है, मशरिक, मगरिब, शुमाल या जुनूब की सिमत में चल रहा है, हमको ये यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए हमको यहाँ पर इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। पहले तो मैं इसको आपका लॉन्ग मेथड भी बता देती हूँ और उसके बाद हम इसकी शॉर्ट ट्रिक करेंगे। ओके, देखिए राम वॉक्स नॉर्थवर्ड, यानी राम शुमाल की तरफ चलना शुरू करता है, यानी इस सिमत उसकी डायरेक्शन है। After a while he turn to his right, उस कुछ देर चलने के बाद वो अपने राइट में मुड़ जाता है, यानी यहाँ पर वो मुड़ेगा। Okay, little later he turn to his left, अब देखिए ये इसका राइट हो गया और ये इसका लेफ्ट हो गया, तो कुछ देर चलने के बाद वो अपने लेफ्ट में मुड़ जाता है, यानी वो ऊपर की तरफ यहाँ पर इस तरह से मुड़ गया। Okay, then after walking a distance of one kilometre he turn to his left again. अब यहाँ पर देखिए वापस से ये इसका राइट हो गया, ये इसका लेफ्ट हो गया, तो वापस वो कहाँ पर मुड़ रहा है, अपने लेफ्ट में मुड़ रहा है। ओके, तो देखिए अब उसकी सिमत कौन सी आ रही है, उसकी सिमत आ रही है मगरिब की, यानी वेस्ट तरफ जो है वो अभी फ़िलहाल की तरफ चल रहा है, उसकी अभी की जो डायरेक्शन है वो कौन सी है, मगरिब है, यानी वेस्ट है। अब देखिए ये तो हमने ड्रॉ करने के मतलब डायग्राम के ज़रिए किए। अब इसका जो शॉर्ट ट्रिक है वो कैसे करना है हमको, देखिए जितनी भी बार डायरेक्शन दी गई है उसको हमको लिखना है। पहले तो वो नॉर्थ वर्ड में स्टार्ट करता है, तो ये तो इसका ठीक है, यहाँ से नॉर्थ में उसने चलना शुरू किया, उसके बाद वो जितने भी बार मुड़ा जिस जिस डायरेक्शन में उसको हमको लिखना है। क्या है, पहले राइट है तो राइट में मुड़ा वो, उसके बाद क्या है लेफ्ट, उसके नीचे लिख देंगे हम लेफ्ट में मूव किया उसने, उसके बाद वापस से लेफ्ट, यहाँ पर आ गया लेफ्ट। अब आपको क्या करना है, जैसे प्लस माइनस कैंसिल हो जाते हैं, जैसे अगर माइनस का फोर है प्लस का फोर है तो हम क्या करते हैं इसको कैंसिल कर देते हैं। उसी तरह से यहाँ पर आपको एक राइट और एक लेफ्ट जो कि अपोजिट है डायरेक्शन, इनको कैंसिल कर देना है, यानी जितने भी बार right left right left cancel हो सकते हैं आपको उनको कैंसिल करना है। अब यहाँ पर एक ही मरतबा कैंसिल हो रहे थे और हमारे पास अब एक मरतबा बच गया लेफ्ट, तो जहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया यानी नॉर्थ तरफ वो चल रहा है, तो अब वहाँ से उसको सिर्फ आपको लेफ्ट में मुड़वाना है। तो देखिए वो लेफ्ट में मुड़ गया, तो कौन सी डायरेक्शन आ गई, मगरिब। हमने जो पहले ड्रॉ किए थे उसके ज़रिए भी वही जवाब आ रहा था और जो शॉर्ट ट्रिक से किए तो भी वही जवाब आ रहा है। तो इस तरह से आपको करना है। ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है नॉर्थ, ऑप्शन नंबर बी है साउथ, ऑप्शन नंबर सी है ईस्ट और ऑप्शन नंबर डी है वेस्ट। तो हमारा क्या जवाब आ रहा था इसका, वेस्ट, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होना चाहिए। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। Complete the series choosing right figure from the given choices. आपको क्या करना है, सीरीज को यहाँ पर कंप्लीट करना है। अब देखिए अगर आप गौर करेंगे तो पहला जो फिगर है, पहले फिगर में क्या दिया गया, देखिए कुछ इस तरह से दिया गया है ट्रायंगल, इसमें दो जो है पॉइंट है। उसके बाद जो दूसरा फिगर दिया गया है उसकी डायरेक्शन देखिए कुछ इस साइड में है, यानी डायरेक्शन चेंज हो गई और इसमें तीन पॉइंट आ गए, यानी पॉइंट एक पॉइंट एक्स्ट्रा आ गया और डायरेक्शन इसकी अपोजिट हो गई। पहले इस साइड फेस था, अब इस साइड फेस आ गया। बस इसी सीरीज को आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है। अब देखिए यहाँ पर हम देखेंगे कि ये चार, यानी अब अब आखिरा आखिरी जो था ये डायरेक्शन था इसका, तो अब कुछ इस तरह से डायरेक्शन आ गई। यहाँ पे तीन पॉइंट थे तो यहाँ पर चार पॉइंट आ गए। ओके, उसके नेक्स्ट वाले में देखेंगे तो देखिए डायरेक्शन फिर चेंज हो गई, इस तरह से कुछ आ गया इसका ट्रायंगल का जो डायरेक्शन है। और पॉइंट कितने हैं, देखिए पॉइंट यहाँ पर पाँच। तो अब अगला जो हमारा आएगा वो कुछ इस डायरेक्शन में इस तरह से बनना चाहिए और इसमें पॉइंट कितने चाहिए, सिक्स चाहिए। तो देखिए इस डायरेक्शन वाले हमारे पास कितने हैं, देखिए ये तो क्या एलिमिनेट हो गया क्योंकि इस डायरेक्शन वाले हमारे पास ये तीन मौजूद है। अब इसमें से कौन सा सही हो सकता है वो हमको देखना है। तो सिक्स पॉइंट चाहिए हमको इसके अंदर। ओके, तो अब हम गिनते हैं किसमें सिक्स पॉइंट है, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। अब हम देखते हैं इसमें सिक्स किसमें पॉइंट है। देखिए इसमें हमको पाँच नज़र आ रहे हैं, इसमें कितने हैं, इसमें छः से ज़्यादा है, सात है इसके अंदर। ओके, और इसमें अगर हम देखते हैं तो इसमें हमको छः नज़र आ रहे हैं, one two three four five और ये एक सिक्स। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस सीरीज़ का सही जवाब होगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका सही जवाब दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है three positions of a cube are given, based on them find out which number is found opposite number one in a given cube. यानी एक क्यूब की पोजीशन दी गई है, इन क्यूब को देखकर आपको ये पता लगाना है कि वन नंबर यानी एक के अपोजिट में कौन सा क्यूब आएगा। तो देखिए आप यहाँ पर कहाँ पर एक है ये गौर करेंगे, ये एक है। ओके, तो ये जो दो और चार है ये तो इसके अपोजिट में नहीं आ सकता क्योंकि अपोजिट फेसेस कभी भी एक साथ नजर नहीं आते, तो चार तो यहाँ से एलिमिनेट हो गया। लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो आपको क्यूब को कंपेयर करना है। कैसे कंपेयर करना है, कोई नंबर जो जिस क्यूब के साथ वन है, ओके, जिस क्यूब पर वन है उसके साथ जो अदर दो नंबर है, क्या वो नंबर किसी और क्यूब पर नजर आ रहे हैं? तो देखिए ये हमको यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो ये दो चार एलिमिनेट हो गए, ये दो और चार यहाँ से कैंसिल हो गए, तो जो नंबर बच गए वो एक दूसरे के अपोजिट में आ जाएंगे, यानी छः जो है ये वन का अपोजिट आ जाएगा। ओके, क्योंकि दो और चार वन के साथ भी दिख रहे हैं और दो और चार छः के साथ भी दिख रहे हैं। तो जहाँ पर भी इस तरह से कॉमन नंबर मैच करते हैं वहाँ से कॉमन वाले छोड़कर जो नंबर बच जाएंगे वो एक दूसरे के अपोजिट होंगे। तो दो और चार दोनों भी क्यूब में कॉमन है, तो दो और चार एलिमिनेट हो जाएंगे और वन और सिक्स जो है वो एक दूसरे के अपोजिट में आ जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी देखिए इसका यहाँ पर सही जवाब है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। Which of the following is not an example of two dimensional face figure, यानी यहाँ पे कौन सा एग्जाम्पल दो, आ, दो पहलवी शक्ल का नहीं है या टू डायमेंशनल नहीं है। टू डायमेंशनल यानी क्या, जिसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई हमको नजर आती है, यानी लेंथ और ब्रेथ ही नजर आती है, इसमें हमको हाइट नहीं नजर आएँगी, या तो फिर सिर्फ लंबाई और हाइट नजर आएँगी, चौड़ाई नहीं नजर आएँगी, यानी सिर्फ दो चीज़ें हम उसके दो पहलू हम उसके देख सकते हैं, तीसरा हम नहीं देख सकते। तो यहाँ पर हमको ये पहचानना है कि टू डायमेंशनल नहीं है, यानी थ्री डायमेंशनल हो सकता है, तो कौन सा वो फिगर है। तो आप एकदम आसानी से देख सकते हैं ये फिगर जो हमको नजर आ रहा है ये एक थ्री डायमेंशनल फिगर है, ओके, क्योंकि ये टू डायमेंशनल है, ये भी टू डायमेंशनल है, ओके, और ये भी टू डायमेंशनल है। आ, लेकिन यहाँ पर जो डी है, ऑप्शन नंबर डी जो है ये क्या है, थ्री डायमेंशनल है, ओके। इसकी हमको लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सभी के सभी पहलू हम इसके देख सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, एक थ्री डायमेंशनल फिगर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। अगर ये कुछ इस तरह से होता, अगर ये इस तरह से होता तो हम इसको टू डायमेंशनल कंसिडर करते, लेकिन इसका जो यहाँ पर ये जो पार्ट है इसकी वजह से हम इसको कंसिडर करेंगे कि ये क्या है, थ्री डायमेंशनल है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। Each question has a main statement followed by four statement label A, B, C and D. Choose the ordered pair of statement where the first statement implies the second and the two statements are logically consistent with the main statement. अब यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और ये दो स्टेटमेंट के कंक्लूजन यहाँ पर चार स्टेटमेंट है, तो इस स्टेटमेंट के को, कोई दो ही जो है सही कंक्लूजन हो सकते हैं या लॉजिकली कंसिस्टेंट हो सकते हैं, तो वो कौन से दो सेंटेंस है हमको पहचानना है। तो देखिए इसमें एंड वाली कंडीशन होती है, आइदर और वाली कंडीशन होती है, नाइदर नॉर वाली कंडीशन होती है, तो आपको उसके हिसाब से याद रखना है कि कहाँ पर क्या आपको सिलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर जो मेन सेंटेंस है वो क्या है, you are either a fool और अ नेव, यानी या तो तुम बेवकूफ़ हो या तुम हथियार या होशियार हो, जो भी है। तो यहाँ पर अभी क्या है देखिए, आइदर और, जो भी आइदर के साथ वाला आता है ना उसको हमको ट्रू मानना है, और जो और के साथ आता है ना उसको हमको फॉल्स या नॉट वाले सेंस में मानना है। जैसे you are either a fool, तो इसका मतलब हो गया कि यू आर अ फूल, यानी तुम बेवकूफ़ हो। और, और अ नेव, और के साथ आ गया ना नेव, तो इसका मतलब हो जाएगा you are not a knave, यानी यहाँ पर नॉट लगा देना है आपको। तो अब ऐसे जुमले हमको सिलेक्ट करना है, कहाँ पर है, तो देखिए हाँ आप देख सकते हैं you are not a knave, you are a fool, ये जो सही इसका लॉजिकली कंसिस्टेंट होगा डी ए, ओके। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है ए सी है, ऑप्शन नंबर बी क्या है देखिए डी ए है, option number C C B है और option number D A B है। तो इसका देखिए सही जवाब आप देख सकते हैं कि डी ए जो है इसका सही जवाब होगा कि you are not a knave, you are a fool, okay.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, सिलोजिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन है। In these questions two statements are given followed by two inferences A and B. Assume the statements to be true even if they are at variance with the known facts and then marks your answer as. यानी दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और वो स्टेटमेंट के ज़रिए हमको डिसाइड करना है कि नीचे जो दो कंक्लूजन या वेराइंस दिए गए हैं क्या वो सही है या गलत है, दोनों उसको फॉलो करते हैं या कोई एक फॉलो करता है या फिर दोनों भी फॉलो नहीं करते हैं, मतलब हमको ये देखना है। तो देखिए क्या दिया गया सवाल, some books are hooks and all books are fish. तो देखिए ये वेन डायग्राम के जरिए हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब सम वाली जो कंडीशन होती है उसमें क्या करना होता है, दोनों चीज़ों को कुछ हिस्सा हमको यहाँ पर ओवरलैप बताना होता है। ओके, अब यहाँ पर क्या कहा गया है, some books are hooks. Okay, तो, तो देखिए क्या कहा गया है, सम बुक्स आर हुक्स। तो सम वाली जो कंडीशन होती है ना, तो जो दो चीज़ों को बताया जाता है कि वो दोनों में कनेक्शन है सम वाला, तो वहाँ पर आपको उन दो चीज़ों को, अ, ओवरलैप करना होता है, पार्टली ओवरलैप करना होता है। तो यहाँ पर सम बुक्स हुक्स कहा गया है, तो ये सपोज ये बुक्स है और ये हुक्स है, तो कुछ बुक जो है वो हुक है, तो ये वाला जो पार्ट है, ये जो ओवरलैप वाला पार्ट है, ये बताता है कि कुछ बुक्स जो है क्या है, हुक्स है, मतलब दोनों भी ओवरलैप होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वाला क्या कहा गया है, ऑल बुक्स आर फिश, यानी जितने भी बुक्स है फिश है। तो ऑल वाली जो कंडीशन होती है ना, तो जिसे भी ऑल कहा जाता है, जैसे ऑल बुक्स, बुक्स को ऑल कहा गया, तो बुक्स वाला सर्कल अंदर आएगा। और क्या कहा गया, बुक्स को फिश कहा गया, यानी तमाम किताबें मछलियां हैं, तो तमाम किताबें मछलियां हैं ना, तो मछलियों का जो है ये बड़ा सर्कल बनेगा और किताबों का उसके अंदर छोटा सर्कल बनेगा, यानी पूरी तरह से वो उस पर ओवरलैप हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा बुक्स दिया गया है, तो ये ऑल बुक्स क्या आ जाएगा, यहाँ पर फिश है तो कुछ इस तरह से आएगा, ये ऑल बुक्स आर फिश, यानी ये बन गया हमारा फिश वाला इस तरह से। अब ये फिगर बन गया, इसके जरिए हमको ये बताना है कि कौन सी जो नीचे हमको वराइंस या कंक्लूजन दिए गए हैं कौन सा फॉलो करता है। तो फर्स्ट वाला चेक करेंगे हम, सम हुक्स आर फिश, यानी कुछ हुक्स जो है वो फिश है। तो देखिए हम देख सकते हैं ये वाला जो पार्ट है, देखिए इतना पार्ट जो है, जस्ट अ मिनट, हम्म, देखिए हुक्स का देखिए ये पूरा के पूरा पार्ट जो है फिश में आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इतना जो पार्ट है वो क्या है, फिश हो गया। ओके, उसके बाद क्या कह रहा है, देखिए some fish are hook, fish का भी इतना ही पार्ट जो है वो कहाँ पर आ रहा है, देखिए हुक्स के अंदर आ रहा है। ओके, तो यानी ये भी सही हो गया इस हिसाब से देखा जाए तो, यानी ए और बी दोनों भी क्या कर रहे हैं यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो कहाँ पर है ए और बी, ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। देखिए ओ if both A and B follows, यानी दोनों पैरवी करते हैं, दोनों भी यहाँ पर सही होते हैं, क्योंकि कुछ इस तरह से बना था, सॉरी कुछ इस तरह से बना था, ये फिश वाला बन गया था और यहाँ पर ये कुछ हुक्स वाला इस तरह से बना हुआ था। ओके, तो यहाँ पर इसका मतलब ये हो गया कि दोनों भी एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं यहाँ पर, और जो किताबों वाला था वो यहाँ पर कुछ इस तरह से था, बराबर ना। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो पार्ट जो ओवरलैप कर रहा है वो फिश और, और जो हुक्स है उनके बीच के कनेक्शन को बता रहा है। ओके, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी जो है if both A and B are follow, ये यहाँ पर सही जवाब होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेम है जो लॉजिकली कंसिस्टेंट वाला क्वेश्चन हमने इससे पहले किया था आइदर और वाला, उसको मैं आपको बताई कि उसमें कुछ कंडीशंस होती है आइदर और नाइदर नॉर वाली जो कंडीशन होती है वो आ, वैसे कुछ और डिफरेंट टाइप के उसमें होते हैं, तो हम देखेंगे अब इसको कैसे करना है। देखिए क्वेश्चन क्या है, each question has a main statement followed by four statements labelled A B C and D. Choose the ordered pair of statements where the first statement implies the second and the two statements are logically consistent with the main statement. यानी वही करना है, ये जो मेन स्टेटमेंट दिया गया है इससे दो कौन से दो स्टेटमेंट जो है लॉजिकली कंसिस्टेंट है हमको वो पहचानना है। तो देखिए अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम, देखिए यहाँ पर है you went up, sorry if you go up you feel cold, यानी अगर तुम ऊपर जाते हो तो तुम्हें कोल्ड फील होगा या तुम्हें सर्दी महसूस होगी। आप ऊपर जाएँगे तो आपको सर्दी महसूस होगी। तो अब ऐसे जो जुमले होते हैं इफ़ वाले, तो इफ़ वाले जुमले के अंदर आपको दोनों भी जुमलों को क्या करना है, पॉजिटिव मानकर चलना है, यानी दोनों कंडीशन को हमको करेक्ट मानकर चलना है। तो यहाँ पर इसका कैसे आएगा, देखिए you went up यानी आप ऊपर गए, पास्ट टेंस में हमको उसको लेना है। You went up यानी आप ऊपर गए, you felt cold आपको सर्दी महसूस हुई, यानी सी और ए यहाँ पर जो है इसका लॉजिकली कंसिस्टेंट जो है सही होगा। तो यहाँ पर क्या इसका सही जवाब होगा, ए एंड सी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा कि you went up you felt cold, यानी आप ऊपर गए आपको सर्दी महसूस हुई। तो ए और सी ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही जवाब होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब है। ओके, तो इस तरह से ऐसे क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। आइदर और में अलग कंडीशन होती है, नाइदर नॉर में अलग होती है और इफ़ वाले में अलग कंडीशन होती है। इफ़ वाले में आपको दोनों भी जुमलों को पॉजिटिव मानकर चलना है। देखिए सेम वही टाइप का क्वेश्चन है, लॉजिकली कंसिस्टेंट वाला क्वेश्चन है कि यहाँ पर भी आपको दो जुमले दिए गए हैं, कौन से जुमले लॉजिकली कंसिस्टेंट है वो आपको क्या करना है, पहचानना है। तो देखिए क्या है दो जुमले, हम पहले वो दो जुमलों को पढ़ लेते हैं। क्या है देखिए, क्या है देखिए, if you lose in the game you learn a lesson, यानी अगर आप खेल में हारते हैं तो सबक सीखते हैं। अब ये जुमलों को हमको पास्ट टेंस में कंसिडर करना है, यानी ज़माने माजी के बना देना है और दोनों को भी हमको पॉजिटिव ही मानना है। तो क्या आएगा देखिए, यू लॉस्ट इन गेम यानी ए वाला करेक्ट हो जाएगा, you learn a lesson C वाला यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी आप खेल हारे आपने सबक सीखा। तो ए और सी ही यहाँ पर जो है लॉजिकली कंसिस्टेंट होगा। तो A and C option number A में ही गिवन है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होना चाहिए। देखिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, यानी आप गेम हारे या आप खेल हारे आपने सबक सीखा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, in each of the following questions one number is missing in the series, you have to understand the pattern of the series and insert the number. यानी यहाँ पर एक नंबर सीरीज दी गई है, वहाँ जो मिसिंग नंबर है आपको वो ढूंढना है, वो तलाश करना है, लेकिन कैसे जो सीरीज का पैटर्न है उसको आपको समझना है और उसके ज़रिए आपको तलाश करना है। ओके, तो देखिए सीरीज़ क्या है, देखिए सीरीज़ क्या है, दो तीन पाँच नौ और सत्रह और तैंतीस। तो देखिए दो के बाद आया है तीन, दो के बाद तीन कैसे आया है, प्लस वन करके। तीन के बाद क्या आया है, पाँच आया है, ये कैसे आया है, प्लस टू करके। पाँच के बाद क्या आया है, नौ आया है, ये कैसे आया है, प्लस फोर करके। नौ के बाद क्या आया है, सत्रह, ये कैसे आया है, प्लस एट करके। और सत्रह के बाद क्या आया है, तैंतीस, ये कैसे आया है, देखिए ये आया है प्लस सिक्सटीन करके। इसका मतलब क्या हो रहा है, देखिए अगर आप देखेंगे गौर से तो जो नंबर है, जो एडिशन हो रहा है हर दूसरे नंबर में, वो उसका डबल एडिशन हो रहा है। यानी पहले वाले में एक ऐड किए थे, दूसरे वाले में उसका डबल दो ऐड किए, फिर तीसरे वाले में उसका डबल चार ऐड किए, चौथे वाले में यानी नौ में उसका डबल आठ ऐड किए, यानी चार का डबल आठ, फिर सत्रह में जो है आठ का डबल सोलह ऐड किए, तो तैंतीस में जो है सोलह का डबल कितना होता है, बत्तीस, यानी तैंतीस और बत्तीस का एडिशन जब हम करेंगे तो नेक्स्ट वाला नंबर आएगा। तो हम करेंगे यहाँ पर तैंतीस और बत्तीस का एडिशन करेंगे। ओके, तो देखिए तैंतीस और बत्तीस का हम क्या करेंगे, यहाँ पर एडिशन करेंगे, तो ये हो जाएगा तीन और दो पाँच, तीन और तीन छः, यानी सिक्सटी फाइव जो है नेक्स्ट नंबर यहाँ पर आना चाहिए हमारी सीरीज़ के हिसाब से। ओके, तो देखिए ऑप्शन नंबर डी जो है सिक्सटी फाइव यहाँ पर इसका सही जवाब है। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, two statements are given, given followed by four conclusion one two three and four. You have to consider that statement to be true even if they seem to be at variance from commonly known facts. You are to decide which of the given conclusions can definitely be drawn from the given statement. Statement देखिए क्या है, ऑल पेन्स आर पेंसिल, यानी जितने भी पेन है वो पेंसिल है, तो ऑल पेन्स कहा गया, तो पेन्स का अंदर आएगा और पेंसिल का बाहर आ जाएगा। ओके, ये है पेन्स और पेन्स को क्या कहा गया है, पेंसिल कहा गया, तो ये आ गया पेंसिल का। नो पेंसिल इज मंकी, अब कोई भी पेंसिल जो है मंकी नहीं है, तो ये बाहर आ जाएगा। ओके, यानी ये आ गया मंकी वाला बाहर, किसका बाहर आया, ये मंकी वाला बाहर आ गया। अब क्या कह रहा है देखिए कंक्लूजन क्या है, नो पेन इज मंकी, यानी कोई भी पेन जो है मंकी नहीं है। नो पेंसिल इज मंकी तो कहाँ है, नो पेन इज मंकी, तो देखिए पेन और मंकी में भी यहाँ पर कोई कनेक्शन हमको नजर नहीं आ रहा है, तो ये हो सकता है। Okay, some pens are monkey, अब कुछ पेन्स कह रहा है मंकी है। ओके, तो देखिए यहाँ पर सम पेन्स आर मंकी, लेकिन पेन और मंकी का कोई भी कनेक्शन नहीं है, तो ये तो इनकरेक्ट हो जाएगा। All monkeys are pen, all monkeys are pen, ये भी कोई कनेक्शन नहीं है, ये भी रॉन्ग हो जाएगा। सम मंकीज आर पेन, देखिए मंकी और पेन का कहीं भी कोई भी कनेक्शन नहीं बताया गया है, तो तीनों के तीनों यहाँ पर रॉन्ग होंगे। सिर्फ नो पेन इज मंकी, कोई भी पेन मंकी नहीं है, यही सही होगा यहाँ पर। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ओनली वन कंक्लूजन फॉलो होगा यहाँ पर। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए क्या है, ईदर कंक्लूजन टू और थ्री फॉलोज, बिल्कुल भी नहीं। ईदर कंक्लूजन वन और फोर्थ फॉलो, बिल्कुल भी नहीं, दूसरा और चौथा भी फॉलो नहीं कर रहा है। कंक्लूजन वन फॉलोज, यानी पहला कंक्लूजन जो है वो फॉलो कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी हो सकता है। और ऑप्शन नंबर डी क्या है, ऑल कंक्लूजन जो है फॉलोज, यानी सभी के सभी फॉलो कर रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी रॉन्ग है। यहाँ पर इसका जो सही जवाब है वो सिर्फ ऑप्शन नंबर सी है, सिर्फ एक ही कंक्लूजन यहाँ पर फॉलो कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, the questions below has a statement followed by two conclusion number one and two, based on this choose the option that is most suitable. यानी दो, एक स्टेटमेंट दिया गया है और इसके दो कंक्लूजन दिए गए हैं, तो कौन सा कंक्लूजन सही होगा वो हमको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो देखिए क्या है स्टेटमेंट क्या है, the rioters protesting against the policies of the government only destroy property belonging to the community X. यानी जो यहाँ पर एहतजाज करने वाले जो है फसादी जो है उनकी पॉलिसियों के, गवर्नमेंट की पॉलिसी के खिलाफ जो जो उन्होंने फसाद किया उसकी वजह से सिर्फ जो एक्स कम्युनिटी के लोग हैं सिर्फ उनकी प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय हुई। तो इसका कंक्लूजन क्या निकलेगा, this the the rioters belong to the community Y, यानी जो फसादी है ये कौन सी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, वाई कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। The rioters were not protesting against the policies of the government, और ये जो है गवर्नमेंट की पॉलिसी को प्रोटेक्ट यानी फसादी हुकूमत की पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज नहीं कर रहे थे। तो यहाँ पर साफ साफ दिया गया है कि वो एहतजाज कर रहे थे, उसी की वजह से प्रॉपर्टी जो है आ, ये हुई, आ, बर्बाद हुई। ओके, तो जो फसादी थे उनका ताल्लुक वाई बरादरी से था, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। तो मेरे हिसाब से तो दोनों भी यहाँ पर इनकरेक्ट होंगे। ओके, कहीं भी ऐसा नहीं दिया गया है कि वो कौन सी बरादरी से ताल्लुक़ रखते थे। जिनकी प्रॉपर्टी लॉस्ट हुई उनका बताया गया कि वो एक्स कम्युनिटी के थे, लेकिन इनका फसादियों का नहीं बताया गया। तो ना ऑप्शन नंबर वन ना ही ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर फॉलो कर रहा है। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए है only conclusion one follow, option number B है only conclusion two follow, option number C है आइदर वन और टू फॉलो, और ऑप्शन नंबर डी है neither one nor two follow. तो कोई भी फॉलो नहीं कर रहा है, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। यहाँ पे क्या करना है, देखिए आपको सीरीज को कंप्लीट करना है। तो पहले के दो के पैटर्न हमको पहचानने हैं और फिर इसका पैटर्न हमको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो देखिए आप देख सकते हैं ये वाला कुछ इस तरह से बना हुआ है, यहाँ पर ये है, ये है, यहाँ पर इक्वल है, यहाँ पर प्लस है। तो दूसरे वाले फिगर में देखिए सिर्फ साइन चेंज हो गई, जो प्लस इधर साइड में है वो इधर साइड में आ गया, जो राउंड है वो इधर साइड में आ गया, जो इक्वल का साइन है वो यहाँ आ गया, जो माइनस का साइन है वो यहाँ पर आ गया, बस और कुछ भी चेंजेस नहीं हुए। यानी उनका आपस में जो आमने सामने के जो सिम्बॉल्स है उनका सीक्वेंस यहाँ पर इंटरचेंज हुआ है। देखिए यहाँ पर इस तरह से बनेगा, यहाँ पर जो इक्वल, जो ऐसा इक्वल का साइन है वो यहाँ आ जाएगा, जो माइनस का साइन है वो यहाँ चला जाएगा, जो प्लस है वो यहाँ पर आ जाएगा और ये यहाँ पर चला जाएगा। तो ऐसा फिगर कहाँ पर नजर आ रहा है? ऑप्शन नंबर डी में नजर आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब होगा। देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, rearrange the following five sentence P Q R S and T in the proper sequence to form a meaningful paragraph, then answer the questions given below. यानी ये जो पांच सेंटेंस दिए गए हैं इसको मीनिंगफुल पैराग्राफ बनाने के लिए हमको रीअरेंज करना है, सही तरतीब देनी है और फिर रीअरेंजमेंट के बाद हमको सवाल का जवाब देना है कि तीसरे नंबर पर कौन सा जुमला आएगा। तो देखिए हमने इसका ऑलरेडी इस तरह का क्वेश्चन कर चुके हैं, लेकिन मैं आपको दोबारा से इसकी तरतीब देकर बताती हूँ क्या है। देखिए Varuna was delighted to see a Lord Krishna and apologise for capturing his father. अब देखिए क्या है, वरुणा देवता कृष्णा को देखकर खुश हुआ और इसके बाप को पकड़ने के लिए माफ़ी मांगी। तो देखिए मैं इसको डायरेक्टली रीअरेंज करके बता देती हूँ। सबसे पहले क्या आएगा, one day Nand Maharaj went to have a bath in the river Yamuna. यानी एक दिन जो नंद महाराज है वो यमुना रिवर में स्नान करने के लिए गए। Okay, there was there he cap he was capture by Varuna and taken to his kingdom under water. यानी वहाँ पर उसको जो वरुणा जो है उसने पकड़ लिया और अपनी सल्तनत में लेकर गया, जो कहाँ पर थी, पानी के अंदर थी। तो यहाँ पर क्यू सेकंड नंबर पर आ जाएगा। Okay, as soon as the news reach Lord Krishna he reach to save his father. यानी जैसे ही खबर लॉर्ड कृष्णा तक गई वो अपने बाप को बचाने के लिए पहुंचा। एज जो है ये तीसरे नंबर पर आएगा। Okay, Varuna was delighted to see Lord Krishna and apologise for capturing his father. यानी जो वरुणा है वो आ, कृष्णा को देखकर बहुत खुश हुआ और उसके बाप को पकड़ने के लिए उससे माफ़ी मांगी। ये आएगा चौथे नंबर पर। और पांचवें नंबर पर क्या आएगा, Krishna return to Vrindavan with Nand Maharaj. और कृष्णा अपने बाप को लेकर नंद वृंदावन पहुंच गया। आर जो है यहाँ पर लास्ट में आ जाएगा। ओके, तो हमको क्या पूछा है, तीसरे नंबर पर कौन सा सेंटेंस आएगा, तो तीसरे नंबर पर आ रहा है एस। तो एस जो है इसका सही जवाब होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए जो है एस यहाँ पर इसका सही जवाब है। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम नेक्स्ट बाकी के क्वेश्चंस को कवर करने की कोशिश करेंगे। आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे दूसरों तक भी शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने FH2 classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।